अले जोस्तों नमस्तार तो चलिए देखते हैं कि आज का मार्केट एक ऐसा प्रफॉर्म किया है और अनल्सिस करते हैं कि कल क्या हो सकता है और आलगी एक्ट्वल प्रेडिक्शन तो कोई नहीं कर पाता कि मार्केट में क्या होगा क्या नहीं होगा लेकिन लेवल जरूर हम लो यह जब भी मार्केट ऊप लग यह जो एया फ्रोपिए सेलिंग आ जा रही जैसे हम लोग अभिधा थुरा वं दे के चार्ट पिद राते हैं तो वंडे के चार्ट पर जया चला मार्केट में जब भी टॉप लगा जैसे यहां पर लिए Y बना और सेलिंग आ गई यह सो नया हाई बना और सेलिंग आ गई एगें मार्केट में एक नया हाई बना और नेक्स डे इमेडियेट सेलिंग आ गई और अब यहाँ पे देखो क्या चल रहा है मार्केट ने इस हाई को ब्रेक किया घ्यान रखना आप मार्केट यहाँ पे क्या किया है कि अपने इस हाई को ब्रेक किया और फिर जो है सो मार्केट वहां से सेलिंग में चला गया मतलब नीचे आ गया सेलिंग में अभी यह नहीं बोलेंगे बायर है profit book करना शुरू कर देंगा market नीच आ जाएगा फिलहाल के लिए market में अगर देखा जाए तो ये high लगा है उसके बाद selling आ गई है again market में ये high लगा है फिर selling आ गई है again market में एक high लगा है फिर selling आ गई है high लगा selling आ गई high लगा high लगा high लगा तो अब यह हाई जो है यह यहां तक आएगा नीची आएगा यह यहीं पर टाइम पास के ऊपर चला जाएगा यह किसी को पता नहीं है अब हम लोग थोड़ा सा आज की प्राइस स्ट्रक्चर को समझने कोशिश करते हैं कि आज कौन सा बुरिस प्राइस स्ट्रक्चर बना और पहले आते हम पांच मिनट के चार्ट पर पांच मिनट के चार्ट पर इसको समझने की कोशिश करते हैं देखो यह जो है यहां यह लो है फिर मार्केट में हाई लगा फिर मार्केट में एक हाई लगा फिर मार्केट में एक लो लगा लेकिन यह लो जो ऐसा या तो आप यह लोग को मानोगे और यह हाई को मानोगे तो यह लोग प्रिवियस लोग के उपर लगा ठीक है कोई बात नहीं है अब यह हाई नहीं लगा तो इस लोग को वैलिडिटी नहीं है यह हाई लगा तो फिर हम इस लोग को वैलिडिटी देंगे है फिर एक हाई लगा फिर एक ल ला गया अब आप क्या इंतजार करोगे आपको अगर इस मार्केट में बाई करना होगा तो आप डीप का इंतजार करोगे क्योंकि मार्केट जो डीप दिया तो रहा से लगए तो यह किना उपर जाजा यह कहां तक जाजा यह किसी नहीं पता है लेकिंग, अब मैं इसके इस अदर के लिए रोक देता हूँ और आपको कुछ समझाने कोशिस करता हूँ वो सीखने की आप कोशिस करो यह हमारा एक लो है यह लो इस लो के थोरा उपर है यह लो जो है, यह लो जो है प्रिवियस लो के उपर है और यह लो जो है सो प्रिवियस लो के उपर है समझना आप बात को थोरा सा ध्यान से अब यहाँ पर जो मार्केट जब यहाँ उपन होता है और यहीं से उपर चला जाता है बहुत सारे लोग यहाँ फूमों में घुछ जाएंगे, अजब फूमों में घुछेंगें, तो आपका SL कहां होगा भाई, जरा आप बताओ मुझे, आपका SL, यहाँ तक का आप SL लोगे क्या, मतलब कि अगर जो ब्यक्ति, इधर कहीं भी घुछेगा, वो कि 70 ए 72 पॉइंट क SL लेगा, नहीं ले सकता ना, जैसे मान लो, आपने यहाँ घुछे हो, तो आपका SL यहाँ से 20 पॉइंट का बनेगा, आप इधर कहीं घुछे हो, तो आपका SL यहाँ से 50 पॉइंट का बन रहा है, तो आपका SL इसको लेके चलो, जैसे मान लो कि इसको लेके चल सकते हुआ, या फिर आप यहां कहीं भूस रहो तो आपका ऐसल यह रहेगा, अब यहां पर क्या हुआ कि मार्केट को एक डीप देने दो फिर बाइक कर लेना आप, तो यहां पर क्या हुआ, मार्केट यहां पर लोगों को फसाया है, यहां पर मार्केट क्या किया है, कि लोगों को फसाया यहां पे time pass किया और धराक से लेया के नीचे premium में आभी तो यह देख लो premium देखोगे तो आपको माता पकर लोगे मतलब आपको buy तक का मोका नहीं दिया और market में यहां पे आगया अब यहां पे आने के बाद में market धिरे धिरे बाई कर रहा है लेकिन अपने high को नहीं निकाल रहा है अपने high को तीन बार गया लेकिन high को निकाली नहीं रहा है तो जब high को नहीं निकाल रहा है तो क्या होगा market जो यह सो try कर रहा है high निकाल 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 लेकिन जैसे वहां जा रहा है सा हम लोग 15 मिनट के चार्ट पे आते हैं और समझने कोशिस करते हैं अब देखना आप यहाँ पे, market का एक हाई यह है और दूसरा हाई यह है, तो यह दोनों हाई को आप मिला दो, ओके अब यहाँ पे यह है कि market अगर market जैसे यहाँ पे रूका है यह है अगर यहां से market नीचे खुल कि और नीचे आता है तो हमारे पास में target major target यही रहेगा ठीक है major target हमारे पास में यह रहेगा और अगर इसको भी आप shift कर दो तो क्योंकि नीचे आ रहा है तो आपका target यह भी हो सकता है यह वाला तो हमारा एक zone यह हो गया कि हमारा एक target यहाँ से अगर नीचे आता है market यहाँ से भी नहीं पकर के चलो आप इस level तक पकर के चलो ठीक है तो यहाँ से हमारे पास यह हमारे लिए level खुल गया है कि हम यहाँ तक आ सकते हैं और यहाँ के आने के बाद में फिर हम देखेंगे कि हमें क्या करना है तो यहाँ से नीचे का और अगर नीचे जाता है तो आपके यह level है और उसके नीचे और अगर जाएगा तो आपका यहाँ पर यह level बन सकता है नीचे नीचे के अगर आता है लेकिन पहले बाती है कि यहां पर ये candle को close वने दो, क्योंकि देखो अभी क्या मना हुआ है market में, अगर आप 5 मिनिट में आओगे, देखना, प्राइज एक्षन को read करना सीफो बाकि सब्सक्रीश ठीक है, अभी क्या है, देखो, market ने क्या किया, ये जो है सो, आपका low लगा, अब यहां पर market open होता है, और सीधे सीधे नीचे जा रहा है, तो आप sale मत कर देना भाई, क्योंकि देखो, आप जहां देना, market में कैसे बना प्राइज एक्षन, ये, एक high, ये लो, अब फिर जब रिट्रेस्मेंट करेगा ना, तब आप sort करना, मतलब कि यहां पर ये हो गय कि ये जब इस जगह पर जाए, इधर कहीं में अपको मिलता है, जहां support लिया था, वहां से resistance लेगा, तो आपका जो एक trade बनेगा, जो कि इस low के, मतलब कि ये जो low है, और trade valid कम मानेंगे, जब इस low के नीचे जाकर कि एक low लगे, अब फिर वहां से एक retracement आए, इस low तक, ये इसके पहले से ये गिर जाए, आसे हो जाए, तब आपका projection valid मना जाता है, अब जैसे यहां पर देखो आप, यहां तो इसको क्या करना चाहिए था, market यहां पर यह जो है, यह projection बना था, यह गया, और यहीं से इसको उपर निकलना चाहिए था, यहां से नहीं निकला, मतलब अब यहां पर यह ऐसा projection है, तो इस चीज को follow करना, अच्छा, अभी मान लो कि यह सारा चीज को हम मिटा दे रहे हैं, हमारे पास में जो level है, वो यहीं level है, इस level को मान के चल रहे हैं, अब कल के दिन मान लेते हैं, कि market हमारा यहां से आया नीचे, मतलब कि market हमारा एक यह भी बन रहा है, कि market यहां से आये गा नीचे, फिर यह करके यह ऐसे आजाएगा, ऐसा, दूसरा एक यह भी हो सकता है, कि market अगर आपका इस level के उपर खुलता है, तो क्या करोगे, तो इस level के यहां पर कहीं पर खुलता है, या इस level खुलता है, तो market पहले point रहे हैं, कि यह level खु यहां पे खुलने के बाद में मार्केट एक रिट्रेस्मेंट ले यहां तक का अब फिर यह उपर निकाले या मार्केट आपका कल यहां पे खुल जाता है तो यहां पे खुलने के बाद में हमें यहां तक जाना परेगा फिर जब नीचे के प्राजेक्शन बनेगा तो ही ट्र देखो ये लेवल लगा हुआ था मार्केट उसी के बीच पे घुम रहा है तो अब कल इसके नीचे जो है सो प्राइजेक्शन अगर बनेगा जैसे यहां पर अभी एक प्राइजेक्शन बना यह यह गया यह फिर रिट्रेस्मेंट किया फिर नीचे आ गया फिर यह यह प्राद में यहां पर आपको फिन निफ्टी को अगर हम देखते हैं तो फिन निफ्टी इंडाइसेस कि निफ्टी फिन निफ्टी फ्यूचर कि यह बार-बार इसको निफ्टी निफ्टी फिनांश तो हमारे पास जो है इसका भी सेमी है तो कल इसका वह है इसके नीचे हम जो है देखो इसके भी नीचे हम नहीं मान रहे हैं अब हाँ तक यह जो है अभी हहां तक आ सकता है यहां पे आने के बाद में एक बार इसको रोड़ने स्को प्रेट करना बिना मतलब कि जल्दिवाजी में जैसे यहां जल्दिवाजी में घुष करके नुक्सान कर लिए वैसे नहीं करना पहले तुम्हें प्राइजेक्शन बनना परेगा उसके देखो ट्रेड कभी बनता है जैसे आप प्रिवियस देखो न अप इतना घबराओगे इतल्दि नहीं होगा बात देखो समझो बात को अब जैसे मौनलो कि यह गया ऊपर अफिर यह आया नीचे अफिर नेक्स्स डेजब यह केंडल है न यह जब यह यह prone से सीधे नीची आ गया है अभर यहां से नींचे आ खिर यह गया तो यहाँ पर अइन प्राइजेक्शन makes भरहसा होता है कि यहां बायरेक्टिव है अब यहां पर ना हाई टूट रहा है बीच महीं मार्केट घूंग रहा है तो क्या करेंगे यहां पर कुछ नहीं करोगे ले लोगे तब अब कुछ नहीं होगा, ले करके और पच्टा होगे, अब मालो की यहां पर है अब यह आया नीचे, फिर रिट्रेस किया फिर आया नीचे, अब यहां से रिट्रेस्मेंट हो अब फिर यह नीचे आये लेकिन अगर मालो कि यह यही कुल जाए, यही खुल गया यह या इधर कहीं खुल गया तो भी यह retracement के लिए जाएगा फिर ही गीरेगा और आप इसको अगर dot to dot connect करोगे आप तो यह है देखो यह projection बन गया ना तो यही चीज़ सिखना है भीना मतलब के पटर पटर करके सब capital मत बरबाद करो sensex को sensex को देख लेते हैं एक बार कि sensex क्या कर रहा हमारा जैसा निफ्टी हो ऐसा sensex अब यहाँ पर सेमी चीज़ है यह projection बना हुआ है अगर इसको continuation करना है तो market यहाँ खुले और यह bounce दे और फिर यह आ जाए तो ही आप sort करना और upper side में आपको पता ही है कि upper side में इसके उपर ही हम bullish होंगे और फिर इसके उपर हम बहुत अच्छे bullish हो जाएंगे लेकिन यह directly नहीं होंगे भाई market को इसके उपर trade करने दो मालो कि इधर से यह गया ऐसे फिर एक बार नीचे आएगा फिर जाएगा फिर नीचे आएगा फिर तो यह यह जो है ना यह यह low जो है upward shift होना च क्या हुआ है निप्टी 50 इंडेक्स का मालो कि यह open हो रहा है बाइस तीन सपे तो बाइस दो सो का हम लोग option चार्ट देखते हैं तेस सोरी तेस दो सो का call का option चार्ट देखते हैं कि वो क्या किया है अब यहां पे अब ध्यान से सुनना आप इस चीज को यहां से यह गया फि को बेकुप कैसे बनाए जाता समझना बात के यह क्या कि आप इसको high मान के चल रहे हो तो यह जो लो है न यह इसको यहां से यहीं से bounce होना चाहिए था यहीं से bounce के और निकलना चाहिए था जैसे previous day में आप देखोगे ना तो आप देखना आप यहां पे यह जो है ये फिर यह नीचे फिर यही से बाइंग आ गई तो वैसे यहां था यह नीचे आ करके उपर निकलना था नहीं निकला लोगों फसा के मार दिया मार कितना दिया भाई यह 75 पॉइंट कम नहीं होता रहे बाबा जान खा जाएगा यह और देख यह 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 मार केट गुस लिया एक चैनल यह बस और आप लोग बस इसी में दिन भर खेलती रहे और कैप्टल को बरबाद करती रहे बस ऐसे ही मार केट चलता रहा हुआ कुछ नहीं तो आप लोग प्राइजेक्षन को समझो, सीखो, तभे ट्रेड करो, नहीं तो नहीं आता है तो पेपर ट्रेडिग करो, लेकिन फालती में अपने कैप्टल को बरबाद मत करो, क्योंकि आप्शन ट्रेडिंग का इंडिया में एक बुखार चल गया है, और यह है बुखार जो है, मैं यह की बोलनों कि पैसा नहीं बनता है। लेकिन अगर तुम्हें नहीं आता है ना तुम्हें नहीं बनी है ते तुम्हें ले भी देगा।